हाय फ्रेंड्स, welcome back. आपका अपने चैनल food incharge में बहुत बहुत स्वागत है। आज मैं आप लोगों के लिए टमाटर की मीठी चटनी की recipe लेकर के आई हूँ। जनरली तो टमाटर की मीठी चटनी सभी के घरों में बनती ही है, लेकिन आज हम टमाटर की मीठी चटनी कुछ डिफरेंट तरीके से बनाएंगे और स्वाद आपको ऐसा मिलेगा कि जैसे आप शादी वगैरह में tamatar ki chutney खाते हैं ना और सोचते हैं कि ये चटनी कैसे बनाते होंगे हलवाई लोग, तो चलिए वैसे ही चटनी हम आज बनाएंगे घर में, जिसके लिए मैंने ले लिया है आधा किलो टमाटर, 500 ग्राम टमाटर ले लिया था और इसे हमने अच्छे से धो लिया है। अब टमाटर को हम रफली चॉप कर लेंगे, तो इस तरह से आप भी रफली चॉप कर लें फ्रेंड्स, ये देख सकते हैं। तो हमने सभी टमाटर को चॉप कर लिया है। दूसरी तरफ हम गैस के ऊपर चढ़ा देंगे पैन और जैसे ही हमारा पैन गर्म हो जाए हम इसमें डालेंगे एक चम्मच देसी घी। जी हाँ फ्रेंड्स, आप देसी घी में tamatar ki chutney बनाएं, बहुत ही अमेजिंग टेस्ट आता है। घी हमारा गर्म हो चुका है तो हम इसमें आधी चम्मच जीरा डाल देंगे और दो साबुत लाल मिर्च डाल देंगे। घी में जीरे और मिर्चें अच्छे से करकराने लगे हैं। अब इनमें से अच्छी सी खुशबू आने लगी है, तो इस स्टेज पे हमने जो टमाटर चॉप करके रखे थे डाल देंगे फ्रेंड्स। और साथ में ही हम थोड़े से इसमें पानी ऐड करेंगे, बहुत थोड़े से, बस एक से दो टेबल स्पून, और इसे हम थोड़ा सा मिक्स कर लेते हैं। अब हम इसमें डालेंगे friends poppy seeds. Poppy seeds डालकर आप एक बार tamatar ki chutney ज़रूर से बनाएं, बहुत ही टेस्टी बनती है। मैंने इसे खाया था अपनी कज़न के यहाँ, जब उसके यहाँ पार्टी थी तो मैंने इसे खाया था, तो मुझे बहुत ही पसंद आई। मैंने उससे इसकी recipe पूछी और मैंने ये recipe जस्ट ही आप लोगों के साथ शेयर करने को सोची, तो आज मैं आप लोगों के साथ टमाटर की ये recipe शेयर कर रही हूँ फ्रेंड्स। अब हम इसमें थोड़े से नमक ऐड कर देंगे और इसे भी हम थोड़ा सा मिक्स कर लेते हैं। इसके बाद हम पैन के लीड को लगा देंगे और इसे एक मिनट तक हम इसे कुक करेंगे, बहुत ज़्यादा हमें कुक नहीं करनी है। तो ये देखिए एक मिनट हो चुके हैं, टमाटर जो है वो अच्छे से कुक हो चुकी है। इस स्टेज पे अब हम गैस के फ्लेम को बंद कर देंगे और इसे ठंडा कर लेते हैं। तो टमाटर जो है वो ठंडी हो चुकी है और इसमें जो मोटे-मोटे जो रेशे हैं, अब हम इसे मिक्सर ग्राइंडर जार में डालकर इसे हम पीस लेंगे। तो आप सेम इसी तरह से बनाएं चटनी, आपकी चटनी बहुत ही परफेक्ट बनेगी और आप इसे आराम से छः महीने तक स्टोर करके रख के खा सकते हैं। इसके टेस्ट में बिल्कुल भी फ़र्क नहीं पड़ता है। तो ये देखिए हमने tamatar ki chutney को पीस लिया है, इसे बहुत बारीक नहीं किया है मैंने, ये देखिए। और सेम ही पैन में मैंने इसे फिर वापस पलट दिया है। ज़्यादा बर्तन भी हमारे गंदे नहीं होते हैं। पॉपी सीड्स जो हमने इसमें डाला है तो ये जब दानेदार से जब हमारे मुंह में आते हैं तो बहुत ही अच्छे लगते हैं फ्रेंड्स। तो हमने सभी टमाटर के पेस्ट को वापस से पैन में पलट दिया है और अब हम इसे फिर से गैस के ऊपर चढ़ा देते हैं।
चूल्हे पे चढ़ाने के बाद हम इसमें डालेंगे गुड़। तो आधा किलो टमाटर में मैंने 200 ग्राम गुड़ का इस्तेमाल किया है और 50 ग्राम हम इसमें डालेंगे चीनी। आप गुड़ और चीनी दोनों चीज़ें मिलाकर इस चटनी को बनाएँ, बहुत ही अच्छी बनती है और इसका कलर भी बहुत ही खूबसूरत आता है फ्रेंड्स देखने में। तो अब इन दोनों चीज़ों को मिक्स कर लेते हैं और इसके बाद हम इसकी लीड लगाकर इसे हम थोड़ी देर और पकाएँगे। तो तकरीबन हम tamatar ki chatney को दो मिनट और पकाएँगे ताकि गुड़ चीनी वगैरह जो है वो आपस में घुल मिल जाएँ। तो यहाँ पे मैं पैन की लीड को लगा दे रही हूँ और ये दो मिनट हो चुके हैं। दो मिनट के बाद मैं पैन की लीड को खोल रही हूँ। ये देखिए, ये अच्छी तरह से घुल चुके हैं चीनी और गुड़ दोनों और tamatar ki chatney का हमारे कलर काफ़ी अच्छा आया है। अब हम इसे दो मिनट और पकाएँगे। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं फ्रेंड्स, दो मिनट हो चुके हैं और हमारी tamatar ki chatney अच्छे से बॉईल हो चुकी है, पक चुकी है। तो मैंने यहाँ पे गैस के फ्लेम को स्लो कर दिया है और इसमें डाल दिया है मैंने थोड़े से किशमिश, थोड़े से नारियल। आप यहाँ पे अपने मनपसंद के कोई भी ड्राई फ्रूट्स ऐड कर सकते हैं। मैंने जब ये चटनी खाई थी तो इसमें बहुत सारे ड्राई फ्रूट्स भी ऐड थे, तो मैंने बहुत ज़्यादा तो ड्राई फ्रूट ऐड नहीं किए हैं, जो मुझे पसंद है मैंने बस वही ऐड किए हैं फ्रेंड्स। आप यहाँ पे अपने मनपसंद के कोई भी ड्राई फ्रूट ऐड कर सकते हैं। तो हमारी चटनी बन चुकी है, मैंने गैस की फ्लेम को बंद कर दिया है और अब हम इसे सर्व कर लेते हैं। तो ये देखिए कितनी शानदार सी हमारी बहुत ही टेस्टी सी tamatar ki chatney बनकर रेडी हो चुकी है। आप इसे आराम से छः महीने तक फ्रीज़ में स्टोर करके रख लें और जब मन चाहे जब आप इसे इंजॉय करें फ्रेंड्स। तो आपकी मेरी ये tamatar ki chatney की recipe कैसी लगी मुझे कमेंट्स में बताएँ फ्रेंड्स। ये देखिए कितनी ज़्यादा शानदार और कितनी अच्छी लग रही है देखने में, बस मुंह में पानी सा आ जा रहा है। अगर आपको मेरी recipe अच्छी लगी तो मेरे वीडियो को लाइक करें, शेयर ज़रूर से कर दें और अगर चैनल पर नए आए हैं फ्रेंड्स तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दें। फिर मिलेंगे इसी तरह की वीडियो के साथ। Take care.